तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे आप। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं AdSense के बारे में बात करने वाला हूँ कि आप अपने AdSense account को कैसे क्लोज कर सकते हैं। एंड यहाँ पे लिखा हुआ है दोस्तों, you need to fix some things to use AdSense. आपका यहाँ पे कुछ ऐसा लिख के आ रहा है, यहाँ पे लिख के आ रहा है Close your other account. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे ये आपसे बोला जा रहा है कि अपने अदर अकाउंट को आप क्लोज कर सकते हैं। और ये जो इसका ये fix मतलब इसका जो है इसको कैसे सॉल्व करें, ये AdSense की जो प्रॉब्लम है इसे कैसे दूर करें। यहाँ पे दोस्तों हम बताना चाहेंगे कभी-कभी क्या होता है कि आपके एक नाम से दो AdSense account बन जाता है, लेकिन दो AdSense account एक नाम से नहीं होना चाहिए, जो कि ये इलीगल भी होता है दोस्तों। एक AdSense एक बार ही बनाया जाता है एक नाम से, मतलब एक व्यक्ति एक ही बार, जैसे मैं एक ही बार अपने नाम का मैं खुद एक ही AdSense account यूज कर सकता हूँ, दो नहीं कर सकता। तो यहाँ पे दोस्तों कभी-कभी कंडीशंस ये हो जाती हैं कि दो AdSense account बन जाते हैं। और यहाँ पे कभी-कभी कंडीशंस और कई तरीके भी हो जाती है, जैसे कि मैंने AdSense account को अप्लाई कर दिया और उसे बाद में पूरा प्रोसेस भी नहीं हुआ, मैंने वहाँ पे क्लोज कर दिया, तो कुछ ऐसा यहाँ पे ऐसा प्रॉब्लम आ जाता है। और दो AdSense होने पर भी यही प्रॉब्लम आती है। तो कई तरीके की प्रॉब्लम होती है। कुल मिला के ये प्रॉब्लम कैसे दूर करें, यहाँ पे अपने AdSense account को हम अदर AdSense account को क्लोज करेंगे या दोस्तों इसी AdSense account को हम कैसे क्लोज करेंगे, आज की इस वीडियो में हम जानते हैं। तो यहाँ पे हम सीधा सा ये जानेंगे कि हम इस AdSense account को कैसे क्लोज कर सकते हैं। इसी AdSense account को, अदर AdSense account को हमें नहीं क्लोज करना है, या किसी भी AdSense account को कैसे क्लोज करें। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको जो है ये मेरा मोबाइल पे ओपन है, ये मेरा मोबाइल पे चल रहा है, तो आप ऐसे ही सिंपल तरीके से आप लैपटॉप पे भी कर सकते हैं अपने। तो ये मेरे मोबाइल पे चल रहा है, आपको यहाँ पे मैं सारा प्रोसेस बताऊंगा कि आपको कैसे करना है। सबसे पहली चीज़ तो आपको जीमेल का ध्यान रखना होगा कि आपको जीमेल आपकी क्या है, क्योंकि आपको जीमेल को नहीं डिलीट करना है, यहाँ पे आपको अपने AdSense account को क्लोज करना है। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पे आपको जीमेल को मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान देना है कि मैं किस जीमेल को पता लगा कि आप कभी-कभी दो जीमेल यूज कर रहे हैं, आपको जो नहीं करना होता आप कहीं वो तो नहीं करते रहे, मतलब आपको यहाँ पे जीमेल के लिए काफ़ी केयरफुल लेना होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको जीमेल के लिए सबसे ज़्यादा यहाँ पे ध्यान रखना है। जैसे कि मेरी ये जीमेल लगी हुई है, यहाँ पे आप फोटो देख सकते हैं, इसका मैं यहाँ पे अकाउंट क्लोज करूँगा। मेरे पास अदर भी अकाउंट है, मैं उसको नहीं क्लोज करूँगा, इसको क्लोज करूँगा। तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ डायरेक्ट कट, और यहाँ पे दोस्तों मैं आ जाता हूँ अपने जीमेल पे, और जीमेल पे जैसे ही मैं आता हूँ मेरे सामने यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे भी आपको फ़ोटो को ध्यान रखना है, मतलब आपकी कौन सी जीमेल आपकी लॉगिन इस समय है, आपको उसी का अकाउंट क्लोज करना है। तो यहाँ पे मैंने अपने इस जीमेल को लॉगिन कर रखा है जिसको मैं, जिसका अकाउंट क्लोज करना है। तो फटाफट से मैं चलता हूँ अपने प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ, और यहाँ पे मेरे जो अदर्स जीमेल अकाउंट्स होंगे वो सारे आ जाएंगे। बस मैंने इसको सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए ब्लर किया हुआ है। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा गूगल अकाउंट का, आपको इस पर सिंपल सा क्लिक कर देना है, ठीक है। आपको इस पर क्लिक करने के बाद अगर आप मोबाइल चला रहे हैं तब भी आपको ऐसा कुछ इंटरफेस मिलेगा और लैपटॉप में भी आपको ये जो मैं बता रहा हूँ ये कहीं ना कहीं मिल जाएगा। यहाँ पे आपको मोबाइल में मेनू करके ये फीचर्स मिल जाएगा। जैसे मेनू पे जाएंगे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा दोस्तों, पेमेंट एंड सब्सक्रिप्शन, ये आपको ऑप्शन मिल जाएगा। ये आपको लैपटॉप में भी मिल जाएगा। सिंपल सा आपको इसी पे चले जाना है। जैसे यहाँ पे आप आ जाते हैं, यहाँ पे सबसे टॉप पे सबसे फर्स्ट नंबर पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा पेमेंट मेथड का। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा मैनेज पेमेंट मेथड, यहाँ पे आपको इसी पे कर देना है क्लिक। और यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपसे क्रोम ब्राउजर के लिए बोला जाएगा, तो आपको क्रोम ब्राउजर पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आपको कुछ चीज़ों का ध्यान देना है दोस्तों। तो यहाँ पे मेरा भी ओपन ही हो रहा है। जैसे यहाँ पे मेरा ओपन हो गया, सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पे आपको ध्यान देनी है अपने प्रोफाइल की कि मेरा वही अकाउंट लॉगिन है या नहीं, ठीक है। खैर वही लॉगिन लगेगा, बस मैं आपके लिए ही बता रहा हूँ कि कहीं गलती ना हो आपसे। तो यहाँ पे आपको ये ध्यान दे देना है। और यहाँ पे उसके बाद आपको मिल जाएगा थ्री लाइंस का ऑप्शन, यहाँ पे देख सकते हैं जहाँ पेमेंट सेंटर का लिखा हुआ है। और यहाँ पे आपको जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस आपके पास आ जाएंगे, बट यहाँ पे आपको कहीं नहीं जाना, यहाँ पे आपको सेटिंग के ऑप्शन पे आ जाना है। सेटिंग के ऑप्शन पे आप जैसे ही आ जाते हैं आपका यहाँ पे AdSense account जो होगा वो आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने अपने AdSense account को सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए ब्लर करके रखा हुआ है क्योंकि यहाँ पे मेरी डिटेल्स हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको जो है यहाँ पे आपसे मतलब बताया जाएगा कि पेमेंट यूजर, तो यहाँ पे जीमेल वगैरह भी दिखाया जाएगा, आप उसे एक बार चेक कर लें। और ये यहाँ पे आप फाइनली इसे क्लोज कर सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ आपको लिखा हुआ मिल जाएगा पेमेंट प्रोफाइल स्टेटस, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा क्लोज पेमेंट प्रोफाइल का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो आपको सिंपल सा क्लोज पेमेंट प्रोफाइल पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे सिंपल सा मैं जैसे ही क्लोज पेमेंट प्रोफाइल पे क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पे दोस्तों आपको सिक्योरिटी के लिए आपके यहाँ पे आपसे पासवर्ड मांगा जाएगा, तो आपको यहाँ पे फटाफट से पासवर्ड को दे देना है। तो यहाँ पे मैंने फाइनली पासवर्ड को दे दिया है और यहाँ पे मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मैं करता हूँ नेक्स्ट, और जैसे ही यहाँ पे मैं नेक्स्ट करूँगा हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे जो है आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे आपको एक रीजन चूज़ कर लेना है कि आप किस लिए अपने आ, मतलब इसको क्लोज कर रहे हैं अपने AdSense account को यहाँ पे। तो यहाँ पे दोस्तों एक रीजन आपको रीजन आपको चूज़ कर लेना है। तो यहाँ पे मैं कोई भी रीजन चूज़ कर लेता हूँ। फाइनली मैंने यहाँ पे एक रीजन को चूज़ कर लिया। यहाँ पे एक रीजन को चूज़ करने के बाद आपको कंटिन्यू पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा कुछ आ जाएगा, नेवर माइंड और क्लोज पेमेंट प्रोफाइल। तो यहाँ पे आपको देख लेना है फाइनली। अब लास्ट स्टेप, लास्ट स्टेज यही है दोस्तों। यहाँ के बाद आपका ये क्लोज हो जाएगा फाइनली।
तो यहाँ पे दोस्तों आपको सब कुछ पढ़ लेना है, आपको पढ़ना हो तो आपको यहाँ पे अब क्या करना है, सिंपल सा क्लोज पेमेंट प्रोफाइल पे आपको क्लिक कर देना है। और जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं उसके बाद आपका कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा और यहाँ पे आपका कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा, मतलब आपका जो है डिलीट हो चुका, क्लोज हो चुका है। तो फाइनली मैं अपने एक बार AdSense में जाके दिखा देता हूँ। इसी पे तो यहाँ पे था, अब यहाँ पे ये नहीं रहेगा क्योंकि एक बार मैं रिफ़्रेश कर देता हूँ और यहाँ पे मैं AdSense को ओपन करता हूँ। तो यहाँ पे मैं अपने उस जीमेल को ओपन कर लेता हूँ जिस पे था। तो यहाँ पे जैसे ही मैं उस जीमेल को ओपन करता हूँ अब यहाँ पे दोस्तों वो ऑप्शन नहीं आएगा। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे मैंने मैंने अपने इस जीमेल को ओपन किया, अब यहाँ से जो वो प्रॉब्लम था वो फाइनली दूर हो चुका है दोस्तों। तो फाइनली दोस्तों आप ऐसे अपने उस fix को जो है मतलब fix कर सकते हैं कि आप कैसे ये सारी प्रॉब्लम्स को दूर कर सकते हैं। तो सिंपल सा दोस्तों यही तरीका था, आप अपने प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं नया अकाउंट फिर से यहाँ पे क्रिएट कर सकता हूँ। यहाँ पे मेरी प्रोफाइल भी देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ से मेरा जो कुछ भी था मतलब वो हट चुका है, प्रॉब्लम दूर हो चुकी है। तो ऐसे ही आप कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आती है तो फटाफट से लाइक और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में फिर से मुलाकात करेंगे। तो अपना ख्याल रखना। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।